आगे नाला पड़ा अपार, घोड़ा कैसे पहुंचे उस पार, राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार। नमस्कार दोस्तों, Denil Classes में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम हल्दी घाटी के युद्ध के बारे में चर्चा करने वाले हैं। हल्दी घाटी के युद्ध के बारे में जो जो इम्पोर्टेंट है, जो जो एग्जाम में पूछा जाता है, सारा सब कुछ हम कवर करने वाले हैं। हल्दी घाटी के युद्ध का ये यूट्यूब इतिहास का सबसे शानदार वीडियो होने वाला है। एग्जाम में जो जो पूछा जाता है सारा सब कुछ यहाँ पर हम कवर करके चलेंगे। वीडियो ध्यान से देखना, अच्छे से देखना। जो जो मैं फ़ोटो दिखाऊं उससे भी आपके काफ़ी समझ में आएगा, तो उनको भी समझ के चलना, अच्छे से देख के चलना। हल्दी घाटी के युद्ध के बारे में चर्चा करें तो इससे पहले हमने क्या-क्या देख लिया था, थोड़ा सा मैं वो बता देता हूं ताकि आपको हल्दी घाटी का युद्ध अच्छे से समझ में आ जाए। पिछली क्लास में हमने देखा था कि अकबर ने महाराणा प्रताप को अपनी अधीनता स्वीकार करवाने के लिए चार शिष्टमंडल भेजे थे कि महाराणा प्रताप मेरी अधीनता स्वीकार कर लें। चार शिष्टमंडल थे जम भट्ट, मैंने आपको ट्रिक बताई थी जम भट्ट, जम भट्ट से आपको याद रखने हैं। जैसे जलाल खां कोरची, मैं से मान सिंह, जम भय, भय से भगवंत दास, मान सिंह के पिता भगवंत दास, और टै से टोडरमल। ये चारों क्रमानुसार ही आपको याद रखने हैं, क्रमानुसार आपसे पूछा जा सकता है। तो चार शिष्टमंडल भेजे। जब अकबर को पता लग गया कि महाराणा प्रताप मेरी अधीनता स्वीकार नहीं करने वाले, तब जाकर हल्दी घाटी का युद्ध होता है। अब हम हल्दी घाटी के युद्ध के बारे में विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। हल्दी घाटी के युद्ध के बारे में चर्चा करें तो जो मुगल सेना है वो अजमेर में डटी हुई है। अजमेर से अकबर मुगल सेना को मान सिंह और आसफ खां के नेतृत्व में भेजता है। मान सिंह और आसफ खां के नेतृत्व में मुगल सेना को अजमेर से भेजा जाता है। मैं से मान सिंह और मैं से मोलेला गांव, राजसमंद के खमनौर के मोलेला गांव में मा-, मान सिंह की सेना डेरा डालती है। मान सिंह की सेना मोलेला गांव में डेरा डालती है। महाराणा प्रताप की सेना की बात करें तो ये लोशिंग गांव में डेरा डालती है। महाराणा प्रताप की सेना लोशिंग गांव में डटी हुई है। मान सिंह की सेना की बात करें तो मोलेला गांव में डटी हुई है। 18 जून 1576 विश्व प्रसिद्ध Haldighati Ka Yudh होता है। 18 जून 1576 को विश्व प्रसिद्ध हल्दी घाटी का युद्ध होता है। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि गोपीनाथ शर्मा के अनुसार हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था, तो 21 जून 1576 को गोपीनाथ शर्मा के अनुसार हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था। एग्जाम में पूछा जाए हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ, तो हमें करना है 18 जून 1576, क्योंकि माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान में यही लिखा हुआ है, यही मानेंगे। अगर आपसे पूछा जाए गोपीनाथ शर्मा के अनुसार हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ, तो हम 21 जून 1576 करेंगे।
बात करें हल्दी घाटी, तो सबसे पहले इसे हल्दी घाटी नाम किसने दिया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो इसको हल्दी घाटी नाम सबसे पहले राजस्थान के इतिहास के पिता कर्नल जेम्स टोड ने दिया था। कर्नल जेम्स टोड ने इसे हल्दी घाटी नाम दिया था। और हम बात करें तो इसे राजस्थान की थर्मोपल्ली या मेवाड़ की थर्मोपल्ली भी कहा जाता है। कर्नल जेम्स टोड ने ही इसे राजस्थान की या मेवाड़ की थर्मोपल्ली कहा था। ये जो थर्मोपल्ली है ये ग्रीस में एक स्थान है जिसे थर्मोपल्ली कहा जाता है। वहाँ पे जो युद्ध हुआ था वो इससे सिमिलर है, इसलिए इसे थर्मोपल्ली का नाम दिया गया है। क्योंकि ये राजस्थान में है इसलिए इसे राजस्थान की थर्मोपल्ली या मेवाड़ की थर्मोपल्ली कहा जाता है। ये आपको ध्यान रखना है। इसे गोगुंदा का युद्ध बदायूनी ने कहा था। गोगुंदा का युद्ध बदायूनी ने कहा था। हल्दी घाटी के युद्ध में एकमात्र इतिहासकार मौजूद था, वो बदायूनी ही था, जिसने इस युद्ध का आंखों देखा हाल लिखा था। अपनी पुस्तक मुंतखब उत तवारीख में इस युद्ध का आंखों देखा हाल लिखा था। तो गोगुंदा का युद्ध इसे बदायूनी ने कहा था। और हम बात करें इसे खमनोर का युद्ध किसने कहा था, तो इसे खमनोर का युद्ध अबुल फजल ने कहा था। अबुल फजल ने इसे खमनोर का युद्ध कहा था। इसे बादशाह बाग का युद्ध किसने कहा था, तो ए एल श्रीवास्तव, आशीर्वाद लाल श्रीवास्तव ने इसे बादशाह बाग का युद्ध कहा था। इसे रक्त तलाई के नाम से भी जाना जाता है। ये सारी डिटेल हमको ध्यान रखनी है एग्जाम के दृष्टिकोण से, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। दो तीन बार इसको रिवीजन करो, रिवाइज करो, यहाँ से काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। उसके बाद हम बात करें महाराणा प्रताप के पास कितनी सेना है, अकबर ने जो सेना भेजी थी वो कितनी सेना है, इतिहासकार क्या क्या बताते हैं उसके बारे में बात करते हैं। मोहनोत नैन्सी लिखते हैं कि महाराणा प्रताप के पास नौ से दस हज़ार सेना है। मुगल सेना की बात करें तो चालीस हज़ार है। महाराणा प्रताप के पास नौ से दस हज़ार है। मोहनोत नैन्सी तो ने से ध्यान रखना नौ दस हज़ार। और दूसरी तरफ अकबर की बात करें तो अकबर ने जो सेना भेजी थी वो चालीस हज़ार सेना है। वीर विनोद के लेखक कवि श्यामलदास लिखते हैं कि महाराणा प्रताप के पास बीस हज़ार सेना है। दूसरी ओर अकबर ने जो सेना भेजी है वो अस्सी हज़ार सेना है। दोस्तों एक तरफ बीस हज़ार सेना, एक तरफ अस्सी हज़ार सेना, आप सोच कर देखो अकबर ने यहाँ पर कितनी सेना भेजी थी, महाराणा प्रताप जो मुकाबला कर रहे हैं वो कितनी सेना से कर रहे हैं। तो श्यामलदास से श से ध्यान रखना, श को आप दो बनाना, इससे आपके ध्यान रह जाएगा। जब हम भी तैयारी कर रहे थे ऐसे ही तैयारी करते थे, ट्रिक बना बना कर याद करते थे तो अच्छे से याद हो जाता था। तो यहाँ पे वीर विनोद के लेखक कवि श्यामलदास के अनुसार महाराणा प्रताप के पास बीस हज़ार सैनिक हैं। अकबर की बात करें तो जो सेना भेजी थी वो अस्सी हज़ार सेना है।
थोड़ी सी हाथियों की हम बात करें तो जो महाराणा प्रताप के पास हाथी थे वो राम प्रसाद और लूणा थे। महाराणा प्रताप चेतक घोड़े पर बैठे थे। इनके अलावा जो हाथी थे वो राम प्रसाद व लूणा थे। मानसिंह जिस हाथी पर बैठा था उसका नाम मर्दाना था। मैं से मानसिंह, मैं से मर्दाना। और जो मानसिंह के पास हाथी थे वो गजमुख और गजराज थे। गजमुख और गजराज इसके पास हाथी थे। युद्ध की बात करें तो महाराणा प्रताप यहाँ पर ऊंचाई से युद्ध कर रहे हैं। मानसिंह की सेना समतल पर है। दोस्तों जो सेना ऊंचाई पर होगी उसको अधिक फायदा होगा, अधिक लाभ मिलेगा। समतल की सेना को नुकसान ही होगा। महाराणा प्रताप की हरावल का नेतृत्व यहाँ पे हाकिम खां सूरी पठान कर रहे हैं, जो एकमात्र मुस्लिम सेनापति भी हैं। महाराणा प्रताप की सेना में एकमात्र मुस्लिम सेनापति हैं हाकिम खां सूरी पठान, जो सेना की हरावल का नेतृत्व कर रहे हैं। हरावल क्या होता है? जो सेना का आगे का भाग होता है, सेना का आगे का भाग जो सबसे पहले आक्रमण करता है उसे हम हरावल कहते हैं। एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, हरावल क्या है? सेना का आगे का भाग जो सबसे पहले आक्रमण करता है उसे हरावल कहा जाता है। मान सिंह की बात करें तो मान सिंह की हरावल का नेतृत्व सैयद हाकिम कर रहे हैं। मान सिंह की जो सेना है उसमें हरावल का नेतृत्व सैयद हाकिम कर रहे हैं। ये सारी डिटेल आपको ध्यान रखनी है। महाराणा प्रताप की हरावल आक्रमण करती है। इतना भयंकर भीषण आक्रमण होता है कि मानसिंह की सेना के छक्के छूट जाते हैं, काफ़ी भगदड़ मच जाती है। मानसिंह को भी पता लग जाता है इसी तरह युद्ध चला तो महाराणा प्रताप आसानी से युद्ध जीत जाएंगे। ये सब देखकर मुगलों की रिजर्व फौज का प्रभारी मिहत्तर खां एक अफवाह फैलाता है कि बादशाह सलामत स्वयं सेना लेकर आ रहे हैं। बादशाह सलामत का मतलब हो गया अकबर स्वयं सेना लेकर आ रहा है। यहाँ से मुगल सेना का वापस जोश आता है, मुगल सेना का हौसला बढ़ता है और वो वापस आक्रमण करते हैं। यहाँ पर महाराणा प्रताप दोस्तों एक गलती कर बैठते हैं, जहाँ पर जो ऊंचाई पर स्थित है नीचे के भाग पर आ जाते हैं, समतल पर आ जाते हैं और युद्ध करने लग जाते हैं। ग्वालियर के राम शाह या राम सिंह तंवर उन्हें समझाते भी हैं, आप समतल पर ना जाएं, ऊंचाई से ही युद्ध करें। लेकिन महाराणा प्रताप यहाँ समतल पर आ जाते हैं, समतल पर आकर युद्ध करते हैं। इससे महाराणा प्रताप को काफ़ी नुकसान भी होता है। दोस्तों बदायूनी लिखता है कि जून का महीना है, इतनी भीषण गर्मी पड़ रही है कि जो मेवाड़ की ओर से राजपूत योद्धा लड़ रहे हैं वो कौन है, मुगलों की ओर से जो राजपूत योद्धा लड़ रहे हैं वो कौन है, इतनी भीषण गर्मी पड़ रही है। यहाँ पे आसफ खां बदायूनी को बोलता है कि आप तो केवल वार करो, चाहे मुगलों का राजपूत मरे चाहे मेवाड़ का राजपूत मरे, हर तरफ से फ़ायदा तो इस्लाम को ही होगा। ये बदायूनी अपनी पुस्तक मुंतखब उत तवारीख में लिखता है। यहाँ पर दोस्तों हाथियों का युद्ध भी होता है। महाराणा प्रताप के जो हाथी हैं राम प्रसाद और लूणा, वो आक्रमण करते हैं। राम प्रसाद और लूणा के जो महावत हैं उनके तीर लगने के कारण वो घायल हो जाते हैं। यहाँ पे राम प्रसाद को पकड़ लिया जाता है, अकबर के पास भेजा जाता है। अकबर इसका नाम पीर प्रसाद रखता है, इंपॉर्टेंट है। राम प्रसाद का नाम अकबर पीर प्रसाद रखता है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। अब दोस्तों इस युद्ध में महाराणा प्रताप की अचानक नज़र मान सिंह पर जाती है। मान सिंह जो अपने हाथी मर्दाना पर बैठा हुआ है। ये जो आपको फोटो दिख रही है ये हल्दी घाटी की लाइव फोटो है। अभी पाँच छः दिन पहले ही मैं हल्दी घाटी जाकर आया हूँ, वहाँ की ये लाइव फोटो है, काफ़ी शानदार जगह है। महाराणा प्रताप की वीरता के बारे में आप सुनोगे आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो यहाँ पर हल्दी घाटी में महाराणा प्रताप के बारे में सब कुछ यहाँ पर डिटेल से बताया गया है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। तो ये जो आपको दिख रहा है ये मानसिंह का हाथी है मर्दाना, और सामने है महाराणा प्रताप जो चेतक पर बैठे हुए हैं। चेतक यहाँ पे अपने दोनों पैर उठाता है, महाराणा प्रताप भाले से आक्रमण करते हैं। मानसिंह के जो हाथी का महावत है उस पर भाला लगता है, भाला उसके आर पार हो जाता है। मानसिंह नीचे दुबक जाता है। अगर मानसिंह नीचे नहीं दुबकता तो मानसिंह के भी ये भाला आर पार हो जाता। अब जैसे ही चेतक ने अपने पैर उठाए, हाथी की सूंड में तलवार से चेतक के पैर कट जाते हैं, वो घायल हो जाता है। अब जब चेतक घायल हो जाता है तो महाराणा प्रताप को मुगलों की सेना चारों तरफ से घेर लेती है। यहाँ पर बहलोल खां लोदी महाराणा प्रताप पर आक्रमण करता है। बहलोल खां लोदी महाराणा प्रताप पर आक्रमण करता है। महाराणा प्रताप उस पर इतना भयंकर आक्रमण करते हैं कि तलवार के एक प्रहार से घोड़े समेत उसके दो टुकड़े कर देते हैं। बहलोल खां लोदी के तलवार के एक प्रहार से घोड़े समेत दो टुकड़े कर देते हैं। उसके बाद में हम दोस्तों बात करें, महाराणा प्रताप भी यहाँ पर घायल हो जाते हैं। तो घायल अवस्था में महाराणा प्रताप को युद्ध से निकाला जाता है। झाला बीदा यहाँ पर युद्ध का संचालन करता है और आगे चलकर झाला बीदा की भी मृत्यु हो जाती है। महाराणा प्रताप को युद्ध से यहाँ पे सुरक्षित निकाला जाता है। अगर महाराणा प्रताप को यहाँ पे नहीं निकाला जाता तो मुगल सेना आसानी से मेवाड़ पर अधिकार कर लेती। घायल अवस्था में चेतक महाराणा प्रताप को लेकर जाता है, पीछे मुगल सेना पड़ी हुई है। आगे चलकर दोस्तों 26 फीट का एक नाला आता है। महाराणा प्रताप सोचते हैं कि चेतक ये नाला पार नहीं कर पाएगा। चेतक पीछे अपने पैर कर लेता है। तो महाराणा प्रताप सोचते हैं कि चेतक ये नाला पार नहीं कर पाएगा। यहाँ पर दोस्तों एक बहुत अच्छी कविता लिखी गई है, वो मैं आपको बताता हूँ।
कि आगे नाला पड़ा अपार, घोड़ा कैसे पहुंचे उस पार, राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार। तो चेतक छलांग लगाता है, महाराणा प्रताप को सुरक्षित पहुंचाता है। मुगलों की सेना का कोई भी घोड़ा ये नाला पार नहीं कर पाता है। चेतक ये नाला पार करता है, महाराणा प्रताप को सुरक्षित पहुंचाता है और आगे चलकर चेतक की मृत्यु हो जाती है। बलीचा गांव राजसमंद में चेतक का समाधि स्थल बना हुआ है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। बलीचा गांव राजसमंद में चेतक का समाधि स्थल बना हुआ है। अब महाराणा प्रताप आगे चलकर सुरक्षित कोल्यारी गांव पहुंचते हैं। जो घायल सैनिक हैं उनका उपचार किया जाता है। भील नेता पूंजा भील महाराणा प्रताप का काफ़ी साथ देते हैं। जो मुगलों की सेना है उस पर आक्रमण करते हैं, जो फसल है उसको नष्ट कर देते हैं ताकि मुगल सेना के पास खाने पीने का कोई सामान ना बचे। मुगल सेना इतनी मजबूर हो जाती है कि उन्हें अपने ही हाथियों को, अपने ही घोड़ों को, अपने ही ऊँटों को खाना पड़ता है और युद्ध से आगे चलकर निकल जाती है। अब इस युद्ध में दोस्तों महाराणा प्रताप की विजय होती है या अकबर की विजय होती है, उसके बारे में अगर हम चर्चा करें तो जब अकबर ने मानसिंह को भेजा था तो ये कहकर भेजा था कि मुझे महाराणा प्रताप जिंदा या मुर्दा चाहिए, मुझे महाराणा प्रताप चाहिए, तुझे महाराणा प्रताप को मेरे सामने लेकर आना है। मानसिंह की बात करें तो मानसिंह महाराणा प्रताप को यहाँ पर लेकर आने में असमर्थ होता है, नहीं लेकर आ पाता। दूसरी बात करें तो अकबर इस युद्ध के पश्चात मानसिंह की ड्योढ़ी बंद कर देता है। ड्योढ़ी का मतलब होता है मुगल दरबार में प्रवेश बंद कर देता है। तो इससे भी पता लगता है अकबर इस युद्ध में अपनी हार मानता है कि मेरी यहाँ पर पराजय हुई है। तो इस युद्ध में विजय की बात करें तो विजय महाराणा प्रताप की ही मानी जाती है। अकबर जिसके पास इतनी सेना है, पूरे भारत पर उसका साम्राज्य है, तो मेवाड़ के महाराणा प्रताप से विजय प्राप्त नहीं कर सका, तो महाराणा प्रताप की ही यहाँ पर विजय मानी जाती है। हल्दी घाटी के युद्ध के बाद मेवाड़ का क्या होता है, आगे चलकर क्या-क्या आक्रमण हुए, इस सब के बारे में आगे आने वाली क्लास में हम चर्चा करेंगे। दोस्तों वीडियो जितना हो सके आपके फ्रेंड्स में शेयर करें, वीडियो लाइक करें, अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.